आठ एम एल आपने लगा दिया तो दो एम एल बचा ले, दो एम एल दवा बचा के ब्रिस्केट रीजन में लगा दे। क्या करना आपको, एंटीबायोटिक ब्रिस्केट रीजन में डायरेक्टली लगा देना आपको। ये नया फार्मूला आपको कोई नहीं बताएगा। साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने इस चैनल hada vets club में। साथियों पशु के ब्रिस्केट रीजन में पानी वाली सूजन आना, यानी नॉर्मल सूजन नहीं, पानी वाली सूजन आना, उसको आप कैसे ठीक करेंगे? आप उसमें एंटीबायोटिक लगाएंगे लेकिन वो काम नहीं करेंगे, क्योंकि यह पानी वाली सूजन है। यह सूजन आती है किस कारण से? जो पशु का हृदय है, उस हृदय की जो श्लेष्मा झिल्लियाँ रहती, जो उसके चारों ओर झिल्ली रहती, अगर उसमें कुछ टॉर्चर हुआ है और वहाँ पर अगर हल्की सी सूजन आ गई है तो उस सूजन के कारण पशु के जो ब्रिस्केट रीजन रहता है, यानी जो छाती का लट्टू रहता है, इसमें पानी वाली सूजन आ जाती है। तो साथियों यह फील्ड में आपको बहुत सारी देखने को मिलेगी और ख़ासकर बारिश के समय में, बारिश के समय में ये कई पशुओं में एक साथ हमें देखने को मिलेगी, खासकर पानी वाली सूजन। तो आज इसी के ऊपर आज संपूर्ण आपको ज्ञान मिलने वाला है, तो चैनल को सब्सक्राइब अभी से कर लीजिए और एक लाइक का बटन जल्दी से जल्दी दबा दीजिए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। साथियों यह बीमारी पशु को चोट लगने से या कुछ चुभने से उसकी वजह से भी आ जाती है। यह आपको जो पानी वाली सूजन, जो ब्रिस्केट रीजन में सूजन मिलेगी, यह चोट लगने के कारण, बाहरी आघात के कारण या अंदरूनी चोट के कारण या जीवाणु या बैक्टीरिया के कारण भी ये सूजन आती है। इसमें कई रीज़न रहते हैं जिसके कारण क्या रहता है कि जो पशु का लट्टू रहता है यानी ब्रिस्केट रीजन है, उसमें पानी वाली सूजन आ जाती है। आप पानी वाली सूजन कैसे आती है? जब आप उसमें नीडल क्लिक करेंगे तो वहाँ से पानी आत, आपको आता हुआ दिखाई देगा और ब्रिस्केट रीजन एकदम से आपको बड़ा दिखाई देगा। तो साथियों बात करते हैं हमें इसके सिम्टम्स क्या क्या देखने को मिलेंगे। साथियों सिम्टम्स में आपको ब्रिस्केट रीजन देखने को मिलेगा। ब्रिस्केट रीजन क्या रहेगा, छाती का लट्टू क्या रहेगा, एकदम से बड़ा हो जाएगा, वह बड़ा होगा और आप जब उसको छुएंगे या हिलाएंगे तो आपको ऐसा महसूस हुआ होगा कि इसके अंदर पानी है। आप जब उसको पालपेट करेंगे तो आपको महसूस होगा कि इसके अंदर पानी है और जब आप उसमें नीडल क्लिक करेंगे तो वहाँ से पानी की बूंदें निकलना चालू हो गई। यह इसका सिम्टम्स है। इसके साथ ही साथ अब अगर आप उसका टेम्परेचर नापेंगे तो टेम्परेचर भी हाई टेम्परेचर में जा, चला जाता है। अगर यह सूजन अगर ट्रोमेटिक पेरिकार्डाइटिस यानी लोहे की वस्तु खाने से अगर यह सूजन आई है ब्रिस्केट रीजन में तो पानी नहीं रहेगा और ना ही किसी जंतु के काटने की वजह से ब्रिस्केट रीजन में पानी भरता। हाँ, अगर ब्रिस्केट रीजन में केवल सूजन आई है तो वह अलग बीमारी है, लेकिन अगर पानी वाली सूजन है तो बस यह यही बीमारी है। इसको हम क्या बोलते हैं, प्लूरोसिया, यानी हृदय में बाहरी श्लेष्मा झिल्ली में आघात लगना, उसी की वजह से ब्रिस्केट रीजन में पानी वाली सूजन आती है। पशु सुस्त रहेगा, वहाँ पर सूजन रहेगी तो उसको भयंकर दर्द भी होगा और पशु चलेगा तो अपने दोनों पैर थोड़े दूर करके चलेगा, क्योंकि अगर वो पास में करेगा तो वो दबेगा, जो लट्टू छाती का लट्टू वह दबेगा और उसको ज़्यादा तकलीफ होगी, तो वह चलने में भी परेशान होगा पशु। जब आप उसको चलाएंगे तो चलने में भी परेशान होगा और उसका टेम्परेचर 106 से 107 की आर पार चला जाता है उसका टेम्परेचर, यानी हाई टेम्परेचर हो जाता है पशु का। ये इसी के कारण होता है, इन्फेक्शन के कारण ही हाई टेम्परेचर चला जाता है पशु का। तो यह इसके सिम्टम से पशु सुस्त रहता है, पशु चलने में दिक्कत होती है, पशु खाना पीना बंद कर देता है, पशु को टेम्परेचर बढ़ जाता है। लेकिन आपको मेन सिम्टम से एक ही देखना है कि इसकी ब्रेस्ट रीजन में सूजन है और पानी वाली सूजन है, तो बस आपको और कुछ भी देखने की ज़रूरत नहीं है। आप बस यही देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि यह हृदय के कारण ही यह ब्रेस्ट रीजन में पानी वाली सूजन आई है। अब हमें केवल इसी का ट्रीटमेंट करना, ना कि हमें ध्यान लीवर पे देना है और ना ही ध्यान हमें किसी और जंतु के काटने पर देना और ना ही ध्यान हमें पशु के ट्रोमेटिक पेरिकार्डाइटिस यानी किसी लोहे की वस्तु खाने की वजह से सूजन आई, उसमें हमें इन किसी को भी ध्यान में नहीं लेना है। हमें बस एक ही ध्यान रखना है कि यह केवल पानी वाली सूजन है और हमें केवल पानी वाली सूजन का इलाज करना, और ये, ये ठीक भी हो जाती है। ऐसा नहीं कि ठीक, अगर सही समय पर सही तरीके से सही मार दिया जाए तो आसानी से ठीक हो सकती है। आपको सारे इंजेक्शन लगाने से पहले सबसे पहले आपको एक काम करना है कि आपको 18 नंबर नीडल लेना है, ठीक है। 18 नंबर आप नीडल ले लें या आप उससे छोटी भी नीडल ले सकते हैं, जैसे हमारे ह्यूमन वाली आती है, आप 20 नंबर की नीडल भी ले सकते हैं, या जहाँ तक हो सके वहाँ तक आप 18 नंबर की नीडल ले लें। अब 18 नंबर की नीडल लेके आप एक ऑक्सी इंजेक्शन लें, उस ऑक्सी इंजेक्शन में केवल नीडल डालें, या आप एक कटोरी में ऑक्सी इंजेक्शन की कुछ बूंदें या कुछ एम एल दवा, 5 एम एल दवा बाहर निकाल लें और उस केवल उसको आप क्या करें, जो सुई है उस सुई को उस ऑक्सी इंजेक्शन में डुबोकर पशु के जहाँ पर पानी भरा हो बिस्किट उसमें छेद करें। हमें उसमें बार बार छेद करना है, लेकिन हमें बार बार उसको लुब्रिकेंट करना है। लुब्रिकेंट मतलब करने का मतलब ये है कि उसको हमें बैक्टीरिया रहित करना है। जब आप उस नीडल को ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन इंजेक्शन में डालेंगे तो उसमें कोई इन्फेक्शन नहीं होगा, इसीलिए आप उसमें डाल डालकर उसके जगह जगह छेद करके सबसे पहले सारा पानी बाहर निकालें। इससे इन्फेक्शन भी नहीं होगा, इन्फेक्शन होने का कोई दिक्कत नहीं, इन्फेक्शन बिल्कुल भी नहीं होगा। लेकिन आप उस ऑक्सी इंजेक्शन में डालकर ये नीडल बार बार क्लिक करेंगे तो आप वहाँ पर एक बेहतर रिजल्ट मिलेगा और जल्दी ठीक होगा पशु। अगर आप पानी नहीं निकालते तो पशु हमें 5-6 दिन तक ट्रीटमेंट करना पड़ता है और फिर न जाने पशु ठीक हो या ना हो। तो आप सबसे प्रथम यही करें कि आप नीडल उसको क्लिक कर करके सारा ब्रेस्ट रीजन का पानी बाहर निकाल दें। यह पानी बाहर निकालने के बाद आप उसको अच्छे से एंटीसेप्टिक लोशन लगा दें ऊपर, ताकि जहाँ पर भी आपने नीडल क्लिक किए वहाँ पर से कोई ब्लड वगैरह ना आए और कोई इन्फेक्शन पैदा ना हो। यह तो हुआ हमें पानी निकालने के बाद, यह काम तो हमें करना ही करना है। अब यह करने के बाद हमें वहाँ पर एंटीबायोटिक का चयन करना है। साथियों एंटीबायोटिक में आपको एक ही एंटीबायोटिक का यूज़ करना है, जिस एंटीबायोटिक का नाम है सेप्ट्रिक्सम टेजोबैक्टम। सेप्ट्रिक्सम टेजोबैक्टम आपको लगाना है, 4.5 ग्राम या 4 ग्राम आप वहाँ पर यह इंजेक्शन ज़रूर लगाएं। यह इंजेक्शन आपको 2 दिन तक लगाना है।
दो दिन में आपको बेहतर रिजल्ट मिलेगा इसका। अब यह आप जब I am लगा दे पशु को तो यह आप उसकी चार या पाँच एम एल दवा बाकी रख ले, या आप वहाँ पर उसकी दो एम एल बचा ले। आठ एम एल आपने लगा दिया तो दो एम एल बचा ले, दो एम एल दवा बचा के ब्रिस्केट रीजन में लगा दे। क्या करना आपको, एंटीबायोटिक ब्रिस्केट रीजन में डायरेक्टली लगा देना आपको। ये नया फार्मूला आपको कोई नहीं बताएगा। ब्रिस्केट रीजन में आपको एंटीबायोटिक की दो एम एल दवा डायरेक्टली ब्रिस्केट रीजन में हमें I am root से लगा देनी, कोई दिक्कत नहीं है। ये आपको दो दिन तक करना है। इसके साथ ही साथ आपको वहाँ पर एक इंजेक्शन एविल लगाना है, या आप फेनिरामाइन में एंटी हिस्टामिन दवा का आप पंद्रह एम एल तक उपयोग कर सकते हैं। और एक आप यहाँ पर मेलोनेक्स प्लस या अदरवाइज़ किसी भी कंपनी का पायरोक्सिन, पैरासीटामोल, दर्द सूजन यानी पीड़ा की और सूजन की हमें दवा एक यहाँ पर 10 से 15 एम एल I am लगा देना है। इसके साथ ही साथ आप यहाँ पर अगर कॉर्टिकोस्टेरॉइड इंजेक्शन लगाते हैं तो कई गुना असर ज़्यादा बढ़ जाता है और कई गुना में रिजल्ट मिलने के चांस रहते हैं। हद से ज़्यादा ज़्यादा स्थिति खराब हो जाए अगर वहाँ पर आप टेन एम एल केवल आइसोफ्लूइड लगा देंगे ऐसे केस में, तो आप शाम को लगाएंगे और सुबह देखेंगे तो सारी सूजन गायब हो जाएगी। यह कुछ है ही ऐसी दवा, हमें वहाँ पर इसको दवा का उपयोग करना है जहाँ पर इसकी ज़रूरत है। दवा वहीं काम करती है जहाँ पर इसकी ज़रूरत रहती है। तो आप टेन एम एल वहाँ पर आइसोफ्लूइड लगा दें और इसके साथ ही साथ आप वहाँ पर एक टेन एम एल आप बी कॉम्प्लेक्स की दवा लगा दें, किसी कहीं किसी प्रकार की कोई दिक्कत। साथियों क्या करना आपको एंटीबायोटिक लगाना है और एंटीबायोटिक जो आपने गर्दन में I am लगाया उसमें से आप एक या दो एम एल बचाकर आपको ब्रिस्केट रीजन में I am root से द्वारा लगा देना, कोई दिक्कत नहीं है। आपको टेन एम एल आइसोफ्लूइड लगाना है, पंद्रह एम एल तक आपको एंटीहिस्टामिन दवा लगानी है और दस एम एल आपको आइसोफ्लूइड और दस एम एल आप यहाँ पर बेलामिल इंजेक्शन यानी B complex with liver stage injection आप यहाँ पर लगा सकते हैं। कहीं किसी प्रकार की कोई दिक्कत हमें इसमें देखने को नहीं मिलती है और पशु एकदम से ठीक हो जाता है। और यहाँ पर एक इंजेक्शन की और बात आती है कि आप यहाँ पर फ्रूसेमाइड इंजेक्शन का भी उपयोग कर सकते हैं, उससे भी हमें कई गुना रिजल्ट मिलते हैं। जैसे रिमोट वेट है, फ्रूसेमाइड, यह इंजेक्शन आप टेन एम एल केवल एक बार लगा दे ऐसे केस में, लेकिन यह यह ट्रीटमेंट आपको दो दिन तक करना है। लेकिन आपको क्या करना है, फ्रूसेमाइड केवल एक ही बार टेन एम एल आप इसमें I am लगा दे, बहुत ही शानदार दवा काम करेगी। और चाहे कैसा भी ब्रिस्केट रीजन में पानी हो, ये एकदम से क्लियर हो जाए।